आदामी महाराश्व विधानसवा चुनाओं को देखते हुए, जिस प्रकार से राजनेता कारेकरता तैयारी में जुट गए हैं, उसी प्रकार पुलिस प्रशासन भी अपनी तैयारी में हैं नागपुर शेहर में शांती पुर्णव भैविरिक्त तरीके से वोटिंग हो, इसलिए पुलिस ने शांती पुर्णव भैविरिक्त तरीके से वोट करने की नागरिकों से अपिल की है, शेहर के क्रिमिनल डॉमिनेटेड एरिया में पुलिस ने अमना अपना दमखम दिखाते हुए रूट मार्च किया किसी भी प्रकार के लालच में ना पढ़ते हुए भैमुक्त तरीके से मतदान करने के लिए भी आवहान किया गया इस रूट मार्च में नाकपुर पुलिस समेच CRPF के जवान भी भरी संत्या में शामिल हुए इनके साथ में हमरे को रिचिशन के तीन अधिकारी और 20 करमचारीके साथ में यह पुरा रूट मार्च आयोजित किया गया इस रूट मार्च में जो दो क्रिमिनल डॉमिनुनेटेड एरिया है उस एरिया में रूट मार्च दिवाता वाले विदान्सभाय एलिक्षण में किसी भी प्रतार के प्रवाधा को फ्रलोगन को प्रवाधा की तरफ न चाते वह बिन्दास्थ नागरिकों वोटिंग करना चीए, कोई भी काईदा और सोष्था का अगर सवाल आता है, तो डायल मुझमन पर कॉल करें, उसके बाद कोई भी सोशल मीडिया पर कोई मैसेज आता है, जो जिससे काईदा और सोष्था बादित हो सकती है, तो इस बारे में पुलिस को तातका बताए, वैसे यही बैनर, जो बैनर अलग-अलग लगते हैं, उसमें कुछ पक्षोबग दिखाई दिता है, तो पुलिस को जानकरी दी जाए, और एरिया में, क्रिमिनल डॉमनेटेड एरिया में, काईदा और सोष्था रहे, इस उपलक्ष में यह रूपमार्च आयोजित किया गया था, यह रूपमार्च मुक्यता शताबदी चौप से शुरू होकर, शताबदी नगर, रहाटे नगर, टोली, रामटे के नगर, राजेश्री नगर, बेलतरोडी रोड से में रोड से होते हुए, वापस शताबदी नगर चौप पे लाया गया, तक्रीबन चार से पास किलोमेट सबी अधिकारी और अमलदार ने पुरी शिस्त के साथ यह रूपमार्च आईविर किया गया, पुरी तरह से हम लोगों ने रूपमार्च की कारवई की, तो एक पुलिस का दबदबा वहाँ पे दिखा है हम लोगों, इस शांतता से रूपमार्च हमारा कंप्रिट हुए,